अरे बच्ची की गल्ती थी, उसे क्यों बारा? अरे अपने बच्चों को सब्सक्राइब आप सौरी, मैंने देखा नहीं अब सौरी बोलने से क्या फाइदा? मारने से पहले सोच ले थी छोड़िये न, उन्होंने गल्ती से मारा होगा I'm so sorry, मैंने मुझे माफ कर दीजिये, प्लीज भाई, ठपड़ खाके भी आप चुप रहे है वो कह रही है न, कि उसने गल्ती से मारा, छोड़िये वैसे कहां जा रहे हैं आप? यही पास में, धरमपुर अच्छा, धरमपुर, वही पर मेरी भानजी की शादी है अच्छा, तुम्हारे पापा का नाम क्या है? ठाकुर बलदेव सिंग और तुम्हारा नाम? मेरा नाम क्रिश, एक सेक ना ठीक है, ठीक है हाँ बोल, कोछ नहीं है हाँ वही पर आ रहा हूँ, पर तू पिकर ने आ जाना, याद से चल, बाई मामी, मामी, मुझे चोकलेट दिलाओ ना, प्लीज मैंने कहा ना, तुम्हें कुछ नहीं मिलेगा, बेच जाओ नीचे तू बहुत जिद्धी हो गई हो, तुम्हारे पापा से बिस्किट का पैकेट दिलाओ अब रोना बन करो बाई साब, एक चोकलेट, एक पानी की बॉटल और एक बिस्किट का पैकेट दिलाओ जे लेटे बाई साब तेंक्यू उड़ी ओष्यू मेरी चॉकलेट ये सब तुम्हारे लिए ही है अंगल को थैंकी बोलो थैंक यू आपकी सीटे साथ जी हटा लेता भाई साथ यहाँ जो लड़की थी वो वो तो आपके पीछे ही उतर गई ओके ठीक है ए रुको ए क्या है चुपचब लेते हो या पुलीस को बलाउं पुलिस बलाएगी बोजे पुलिस की दमकी दे रही है चुपचब लेता लोगत पता नहीं सुबह किसकी शकल देखी थी बीच रस्ते पर चेन लेकर एक्जिबीशन क्यों लगा रख़ा है किसका ह यह श्वेता तुम आजाद नहीं हो परुल पर बाहर जा रही हो अगर बाहर कुछ भी प्रॉब्लम हुई तो वो परुल को अफेक्ट करेगा यह मेरी ही है यहां बहुत चोरी होती है गले में डाल दो इसे देख के रहा है बस निकालना भाई साब यहां जो बस खड़ी थी वो कहां गई वो बस तो बहुत दिर पहले ही निकल गई बस निकल गई मेरा लगज था उसमें जलो निकालो न जल्दी वैसे कहां जा रहे है आप यहीं पास में धरमपुर तुम्हारे पापा का नाम क्या है ताकुर बलदेव सिंग्ग तुम्हारा नाम मेरा नम कृष धरमपुर जाने की बस कहां मिलेगी दस नंबर पर जाईए वहां कि कोई न भाई साब आमका बैग पैर में लग रहा है जरा उपर रखेंगे इसे यह बैग लगता है उस लड़की का बैग है कलती से छुट गया हुआ है ठीक है इसे रख लेता हूँ तरमपुर आ गया किसी को तरने गया बस आही रही होगी सुलिए धरमपुर में क्रिश का घर का है आपको पता है धरमपुर में क्रिश नाम का कोई आदमी नहीं रहता ठाकुर बल्देव से बल्देव सिंग के घर जाना है यहां से सीधे चार किलो मीटर तक जाओ वहां किसी से पूछ लेना कि बल्देव सिंग के घर जाना है यहां कोई गाड़ी नहीं मिलेगी अगर कोई उस तरफ जा रहा हो तो उससे मदद मांग लेना ओके हाँ, इस लड़की को मैं पहली बार यहाँ देख रहा हूँ हलो, हाई मुझे धरमपूर जाना है, क्या आप छोड़ देंगे, प्लीज अच्छा, मैं भी वहीं जा रहा हूँ, आईए आईए, बैठे तांक्यू आजकर के लड़कियां बहुत चालाक हो गई है, पता नहीं मुझे क्या समझ रही है बाई दावे, मेरा नाम शिवा है, इस गाउ में सबसे जादा पढ़ा दिखा मैं हूँ, आप चाहे तो मुझे इंग्लिश में भी बात कर सकती है क्या यार कोई रेक्शेन ही ने दिया इसमें मैं सोच रहा था कि कल ये कार सर्विस में दे दूँ, लेकिन अब इरादा बदल गया है मेरा क्यों? अब आप इस कार में बैठ गई हैं तो इसकी धुलाई की कोई ज़रत में है मूँ बंद रखो, परना तुम्हारी ही धुलाई हो जाएगी शिवा, अपना मूँ बंद खरके चुपचाप गाना चलादे यंद पेन्निलूं इल्लाद वंरू, एदो, अदु एदो, अडि एदो, उनिडं इरुक्किरदू मुख़्िन मेले, मुख्कुत्ती पोले, मच्चमूलदे, अधवा, अधवा, अधवा तुमने गाड़े क्यों रोक दी, आप यहाँ किसे मिलने आई हैं ठाकुल niin सीग्से बल्देव सिंग से? एक कान कीजिए, आप यहां से सिद्धे जाएंगे ना, वहाँ पर एक बंगला है, वहाँ पर कोई भी बता देगा बल्देव सिंग का कर, आप जाएगे ओके, थैंक्स जे ए भगवान, मैं तो बसी गया था सुधिये जी, काफे लीजिए वहाँ रख दो, अभी काम कर रहा हूँ बड़ा कलेक्टर का काम कर रहे हैं सुनिए, इस लकड़े को बार-बार साफ करने से अच्छा है, उन कबुतरों को वहाँ से उड़ा देते मैंने तुमसे राय मांगी क्या अरे भाग्यवान, ये वो लठी है जिससे कितनों को पछाड़ा है मैंने जाओ जाकर अपना काम करो बोलती है कबुतरों को यहां से उड़ाओ कौन हो बेटा, किससे मिलना है बलदेव सिंग से मिलना है मैं बलदेव का बाप हूँ, मुझे बताओ क्या काम है जी ये चेन हाँ, ये तो हमारा खाननानी चेन है बेटी ये तुम्हारे पास कहां से आई तरसल ये चेन क्रिशने बस में क्रिशना मेरा पोता है, पहले बताओ ये तुम्हें कहा मिले ये चेन मैं और क्रिशना बस में क्रिशना ने तुम्हें दी, क्या रिष्टा है तुम्हारा क्रिशना के साथ नहीं, क्रिशना नहीं मिसेस क्रिष्णा हो कह देजिये न भाभी भाभी? भाभी? हाँ मा कैसी है आप? आपके बारे में बहुत सुना था आप एके बारे में भाईया बात करते हैं भाईया ने जैसा कहा तो उसे ज्यादा खुपसुरे थे भाभी आप भाभी गलत जगह लग गया था मैं तो क्रिष्णा इसी लड़की से प्यार करता है क्या? क्या पूश्री है काकी? प्यार करते हैं इसलिए तो भाभी ने हमारा खांदानी जवर इनके गले में डाला है नई, ऐसा नई है तुमारा नाम क्या है बेटी? जी मैं किस खांदान से हो? बेटी कहां से आई हो तुम? रिष्णा को कैसे चांदे हो? साथ में पढ़ते हो क्या? तुम कहां से आई हो? और ये चेन तुमें कहां से मिली? ओ हो, आप सब भाभी के बारे में जाना चाहते हैं ना? नाम है गायतरी, मुंबई से हैं नहीं लाए क्या मैं बताती हूना? भाभी और गायतरी साथ में पढ़ते थे कॉलेज खतम होने के बाद दोनों प्यार में पढ़ गे, है ना? जरा रुको, कोई भी लड़की हमारे खांदानी जिवर पहन कर आ जाएगी तो क्या आम उसे अपनी बहू माल लेंगे? ये होई ना बात, क्या सवाल किया है? आजकर इनका भी दिमाग चलता है? ये बताओ, क्रिश का है? आप सब लोग मिलकर भाभी की क्लास लेंगे, इसलिए भाभी को यहाँ पटाने के लिए भेजा है कहे काम से? एक लड़की मिलेती, वो भी चलिए रहे क्या हूँ अब भाभी, आप कुछ बोल क्यों नहीं रही है? तुम बोलने दोगे तब भाभी कबसे आप बाहर खड़े रहकर बात करिये? अंदर चलिए ना नहीं मेरी बात तो सुनो नहीं भाभी, आप पहले अंदर चलिए, चलिए ना वही रुको पहली बार बहु घर पर आई है, उससे ऐसी अंदर लाओगी क्या? दीदी, आरती के थाली लेकर आओ आरती के थाली? हाँ बहु, आरती के थाली लाओ लगता है, अब मुझे एंट्रिक कर लेनी चाहिए हे शिवा, लेड़की से मिले क्या? क्रिश की गर्ल फ्रेंड है हाँ, पता है, पता है नमस्ते, कैसी हैं आप? आते से में कोई मुसिबत तो नहीं हुई? होई भी हो तो माफ कर दीजिगा उसे दरसल पता नहीं था कि आप इस घर की बहु है इसलिए गलती हो सकती है सही कहरो शिवा, अगर इस घर की बहु से किसी ने रास्ते में बत्तमीजी की होती तो उसकी हड़ी पसली एक कर देता है क्या हुआ? आरती तायार के है? इसलिए मुझे सबकी सहमती चाहिए कि इस साल इस तेवहार को हम खूब अच्छे से मनाएंगे कलेक्टर साब इस साल हम आखरी बार जोहार मना रहे हैं यह हमारे गाउं में होना चाहिए क्योंकि पिछले पांस सालों में हमीं लोग लट्टबाजी में जीते चले आ रहे है क्यों रहे काली जीत का भूत अभी तक नहीं उत्रा हाँ दोनों गाउवाले इसे लेकर जगड़ा करें मैं यह नहीं चाहता इस साल आप दोनों गाउव की लोग मिल के मनाएंगे मैं यह चाहता हूँ साब ऐसा कैसे हो सकता है आपकी बात मानेंगे तो हमारे गाउव की बेज़ती नहीं हो जाएगी देवी पूजा करने से पहले हमें लठबाजी में हरा कर दिखाओ बुलो जी जा जी मैं आ रहा हूँ अब तक वो क्या करेंगे हम क्या करेंगे यह आप ही बताते आए हैं देवी की पूजा हमारे यहां ही हो यह कोई जरूरी नहीं आज तक जिस शद्धा से हमारा गाउव यह पूजा करता आया है इस साल भी उसी शद्धा से यह पूजा की जाएगी मैं चाहता हूँ यह पूजा बिना किसी रोक टुक्के हो और आपको इसका रास्ता निकालना होगा मुझे कुछ जरूरी काम है मैं आता हूँ इसे आपकी सास ने बनाया है खाईए न भावी यह सब क्या हो रहा है आओ ठाकर भावी पापा आईए ना अभी तक पूछ तास नहीं कि यह कौन है मताओ बेटा कौन हो यह भावी है पापा मैंने तुम से पूछा तुम बोलो बेटा जब से यहां आई हो यह लोग मुझे बोलने ही नहीं दे रहे बस में आपका बेटा और मैं क्या वा सर कोई प्रॉब्लम है क्या एक मिरट रुकिया बोलो बेटा बस में मेरा बेटा क्रिश और तुम अब भावी आप ही बोले हाँ बेटा तुम ही बोलो नहीं आपके बेटे ने एक गलती क्या गलती की मेरे बेटे में नहीं नहीं दरसल बात यह है आहम से बताओ बेटा कौन हो तुम कहा से आई हो इनके बेटे से तुम्हारा क्या रिष्टा है सारी बातें डिटेल्स में बताओ बेटी खिला खिला के बेश कर लिए तुमनों चुप रहोगे इस लड़की को देखो क्या हुआ ये लीजे पानी उसके मूपे मारिये लगता सफर के बाद ठक गई है अहां ठीक है अहां अराम से सबने मिलके आरती उतारी थी नो उसकी अब देखना आप भी न कुछ भी बोलते रहते हैं ये बात सबको पहले से ही पता थी या अभी पता चली नहीं जी अभी पता चली पर दिव्या को क्रिश्ट ने पहले से बता कर रखा था जैसे इस घर में सबसे बड़ी वही है ए शिवा हां बोलिए जरा क्रिश्ट न को फोन करो तो च्राइ किया था लेकिन फोन नहीं मिला फिर से ट्राइ करो हाँ करता हूं रिंग जा रहे है लेकिन फोन नहीं उठा रहा है फोन भी नहीं उठा सकता है ऐसा कौन सा काम कर रहा है कहां अकर फास गई हापी बर्दे टू यू हापी बर्दे डियर गाइत्री हापी बर्दे टू यू ये लो थेंक यू नाइश आज का दिन मेरे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि ये पहला बर्दे है जो तुम मेरे साथ सेलिबरेट कर रही हो ये बर्दे मेरे लिए भी स्पेशल है ये मेरा लास्ट बर्दे में इंडिया में सेलिबरेट कर रही हूँ नेक्स बर्दे यूएस में मनाएंगे सिर्फ तुम और मैं बस सिर्फ सोचती हूँ फिर भी कितना अच्छा लगता है हे वीजा रेडी हो जाएगा वो प्रोसेस में है घरवालों को बताने वाले थे ना बात की तुमने उससे पहले अगर तुम एक बार घर आ जाती तो बात करने में आसानी होती जरूर आउंगी पर कब आउंगी ये पता नहीं किसी दिन अच्छा ना काकर उन्हें में सर्प्राइज दूगी ऐसे इस वक्त मेरे पास भी एक सर्प्राइज है ताड़ा, many more happily in terms of the day तैंक यू मैंने बहुत ढूरने के बाद ये स्पेशल चीज तुम्हारे ले लाई अच्छा लगा मैं साड़ी कहां पहनती हूँ लवर को क्या चाहिए और क्या नहीं चाहिए ये भी तुम्हें पता नहीं एई, जो मुझे चाहिए वो में ले ही लोंगी एई सुनिया जी एक अंजान लड़की हमारे क्रिश से प्यार करती है ये कहकर सारी रात हमारे घर में रुकी रही आपने उससे कुछ कहा क्यों नहीं अब मैं क्या कह सकता हूँ तुम्हारे बेटे ने फैसला किया है तुम सबने उसकी आरती भी उता रही है अब मैं क्या बात करूँ उससे तो क्या हुआ हमें लड़की के बारे में पूछताश नहीं करनी चाहिए क्या हाँ जी जी क्रिशना से बात हुई या नहीं ट्राय किया था नंबर नहीं लगा कब ट्राय किया कल रात को सही तुझे गाली देता हूँ मैं जी जा जी बोन लगा उसे फिर से स्पीकर आउन करो ठीक है जी जा जी हेलो अरे कहां हो भांजे रूम पर हो बोलो ना मामा तुम्हारे लव के बारे में घर पे सबको पता चाहिए ऐसे बता चलोगा कहीं देविया ने तो नहीं बता दिया कुछ बोल रहे हो उसने घर पे सबको बता दिया क्या हाँ बता दिया पापा, पापा ने क्या का? हाँ, स्पीकर आउन करने के लिए बोला है हाँ, तो आउन कर दो रहा मुझे किसी बात का डर नहीं है मैं उस लड़की से प्यार करता हूँ और उसी से शादी करूँगा और मैं किसी की कोई बात नहीं सुनना चाहता ठीक है ठीक है आग कब रहे हो तुम मैं बहुत बिजी हूँ मामा बहुत काम पड़े हैं काम गया भाड में कल सुबह उसे यहाने के लिए बोलो पापा बताने दिव्या कहा ले जा रही है मुझे चलिये न भाबी पहली बार गाव में आई है गर पर बेटकर क्या करेंगी इसलिए पूरा गाव देख लीजी इसी रास्ते से बस्टन भी जा सकते हैं न जा सकते हैं पर लंबा रास्ता है क्या हुआ भाबी आप भाईया को सर्प्राइज देना चाहती हैं क्या कौन है ये दिव्या यह गायत्री है, मेरे भहिया की इन से शादी होने वाली है एक मिनट दिव्या में इक कॉल कर क्यादी गर पर बात करते हैं न भावी दिव्या ओचुंच है शादी में आप जरूर आईएगा अगरवाल साब को काट देना मत पूलिएगा कौन है? रुको, रुको, मैं देखता हूँ ओई, उपर जाकर जाएगा जल रहे ओई, तेरी बहन श्वेता कहा है श्वेता? वो यहां क्यों आएगी? बगवास बंगर और बता कहा है वो? वो तो इस वक जेल में है वो फरोल पर बाहर निकली है उसे वहीं खत्म कर देता लेकिन बच गई वो बोल कहा है वो? बोल ठेक है आता हूँ बाई, वो यहां नहीं है लगता कहीं और छुपी है मैं जानता हूँ तेरी बेहन तुसे बहुत प्यार करती है वो चाहे कहीं भी होगी मुझसे बच नहीं सकती तेरी शादी के लिए ही वो बाहर आई है ना उससी दिन उसे खात्म कर दूँगा एई, तेरी शादी तक उसे जहां छुपना है छुपले लेकिन उस दिन तो आएगी ना चलो चलिए भावी, देर हो रही है वो भावी, ये कया हो किया हो से हो जाराएग्या दो अही हो झाहा है प्रउड़ी हो झाहो किया होग Hare यह तो दादा को बार रही है अरे यह कहां ले जा रहे है क्या हुआ अरे वाप्रे घर पे आई लड़की दादा और गाड़ी को लेकर फरार हो गई अरे शिवा जीजा जी वहाँ क्या हुआ बेटा क्या हुआ डॉक्टर कोई घबड़ाने की बात नहीं है थोड़ा गेस ट्रबल था जा कर देख सकते एक कॉल कर सकती हूँ हाँ कर लीजे हलो दीदी मैं श्वेता बोल रही हूँ हे कहां हो तुम कुछ नहीं बस एक मुसीबत में भज गई मुसीबत अब फिर से क्या हुआ टेंशन की कोई बात नहीं है दीदी एक गधे की मदद करने के चकर में उसकी परिवार में भज गई हूँ वो सब छोड़ो मैंने फोन इसलिए किया है कि मैं वापस आ रही हूँ सुनो तुम यहां पर मत आना पहले ही यहां तूफान आया हुआ है और तुम यहां आने के बात कर रही हूँ कैसे तुफान दीदी मैंने तुम्हारे बारे में यहां किसी से बात नहीं की है अपनी बहन के बारे में बताने में कैसी शर्म मेरी बहन परोल पर आ रही है यह बताओ मेरे घरवालों से मैं यह नहीं कह सकती मैं सिर्फ तुम्हें थोड़ा वक्त देने के लिए कह रही हूँ तब तक परोल का टाइम खत्म हो जाएगा मुझे कुछ नहीं सुनना मैं यहां से निकल गई हूँ और वहीं आ रही हूँ देखो श्वेता, अगर तुम यहां आओगी तो मेरी शादी रुख जाएगी क्या तुम यह चाहती हो तुम ही बताओ कि मैं क्या करूँ अब तुम जहाँ पर हो, वही पर रुखो वही तुम्हारे लिए सेफ है इससे तो अच्छा होता कि मैं जेल में ही रहती मेरी बात मानो ज़रा सबर करो वक्त आने पर मैं घरवालों से तुम्हारे बारे में बात करके तुम्हें बताओंगी ठीक है? हलो? दीदी? मुह बंद हो गया इनका तीकी चीज़े बहुत खाई है ना अब तीकी चीज़े बिल्कुल बंद हम कुछ नहीं देते ये खुद ही बाहर खाकर आते है इस मर्द की कुई दवा है डॉक्टर? दवा दे दिये लेकिन जरूरी है कि थोड़ा चलना फिरना किया करें चलना पड़ेगा? और नहीं तो क्या? उल्टा सिदा खाकर पेट में गैस भर लिया निकालना तो होगा ना जी जा जी आप चलिए मैं लेकर आता हूं ठीक है हम चलते हैं ये ले आएगा संभल कर ले आना शिवा मा? आओ माहरती कॉलेज में पढ़ाई करने गए थे या इश्क फर्माने? चाओ चाओ मा? ऐसी कोई बात नहीं है हाँ आगया आओ मेंजा सब कुछ करके ऐसे खड़ा है जैसे क्यों कुछ किया ही नहीं है चुप रहो ना मामा क्यों भाईया? मुझसे भी छुपाया सर्प्राइज देने वाले थे ऐसा क्या किया है मैंने? जा कर उससे ही पूछ लो किससे पूछ हूँ? उसी से जिसे तुमने भेजा है मैंने भेजा है कौन? काहितरी? हम हम अरे वाँ उसने तो बहुत चल्दी सप्राइज दे दिया वो का है? रूम में एए कहां जा रहा है? एए सूथो क्यों दादा? जिस स्पीड में भाग कर गया है लगता नहीं है कुछ जादा एक्साइटेड है कुछ गलत हो गया तो अरे कुछ गलत कैसे होगा? वो मेरा पोता है इस घर का चिराग तुम जाओ किसी ने सिखाया नहीं कि अंदर आने से पहले नौक करना चाहिए? ओय! तुम ही यह गया करी हो? सब तुम्हारी वज़े से मेरी वज़े से? हाँ तो तुम्हारी उस चेन के चेकल में में यहां बस गई तो तुम ही हो जिसने मेरी चेन चुराई थी चोर क्या कहा चोर? सोने की चेन को वापस लोटाने वाले को अच्छा टाइटिल दिया है तो फिर घर पे सब लोग तुम्हें गाईतरी क्यों समझ रहे हैं? तुम ट्यूब लाइट हो क्या? अब बात समझ आई तुम्हें? तो ये क्यों कहा कि तुम मेरी लवर हो? मैंने कुछ नहीं कहा, तुम्हारे घर वाले ही मुझे लवर समझ बैठे एक मिनिट, तुमने चेन लोटा दी, तो सीधे निकल जाती न? ठीक है, मेरा बैग दे दो, मैं यहां से चली जाती हूँ बैग? कौन सा बैग? वही बैग जो बस में तुम्हारे पास रख के आई थी मेरे पास कोई बैग नहीं है समझी, चलो यहां से निकलो मजाग कर रहो ना, उस बैग में मेरी बहुत सारी इंपोर्टन चीज़े हैं जब तक बैग नहीं मिलेगा मैं नहीं जाओंगी अरे, मैं कह रहूं ना मेरे पास नहीं है वैसे भी वो बैग तुम्हारा था, तो तुम्हें द्यान देना चाहिए देखो, तुम मेरा टाइम वेश मत करो तुम जब यहां आई थी ना, तुम्हारे सामान के साथ ही तुम आना बैग होगा जाओ जाके देखो मैं क्यों देखू, जब तक बैग नहीं मिलेगा मैं यहां से नहीं जाओंगी, तुमसे जो हो सके वो कर दो मुझे ढरा रही हो क्या, चलो, चलो मेरे साथ, आरे चलो चोड़ो मेरा हाथ, आरे भीया चोड़ो, अबी को ऐसे क्यों लेकर आ रहे हो क्या मात तुम भी, किसी को भी घर में ले लेती हो पहले उसका हाथ छोड़, गायत्री क्या हुआ बेटा, अरे यह गायत्री नहीं है तो फिर इसके पास वो चेन कहां से आई, आया नहीं दादा जी, इसने चुराया था अच्छा हुआ तुने यह नहीं कहा कि यह जेल से छूट कर आई है तुम गबराओ नहीं बेटी, हम इतने बड़े बेवकूफ नहीं जो इसकी फाल्तू बातों पर विश्वास कर लेंगे क्रिश जो कह रहा है वो सच है मा, बताओ, तुम ही बताओ कि सच क्या है और जूट क्या है जैसा आप लोग सोच रहे हैं, क्रिश मुझसे प्यार नहीं करता सुलिया मैं यहां क्रिश की चेन वापस करने आई थी पर यहां आप सब लोगों का प्यार देखकर मैंने अपना फैसला बदल लिया अगर मैंने अब सब लोगों का देल दुखाया हो, तो मुझे प्लीज माफ कर दीजिये लेकिन यह सच है कि मैं क्रिश से बहुत प्यार करती हूँ मुझे और कुछ मत पूछिए, मैं चलती हूँ जाओ यहां से, ठैरो बेटी अब तक तुम दोनों साथ नहीं थे, इसलिए मुझे लगा पूछना सही नहीं होगा अब दोनों साथ हो तो पूछ रहा हूँ, क्या चल रहा है तुम दोनों के बीच आप उससे क्यूं पूछ रहे, मुझ Сे पूछे न, मैं बताता हूँ आपको तुम चुप रहो, बता बेटी मैं और कृष पिछले दो साल से एक दूसरे को पसंद करते हैं पर हम दोनों के बीच एक छोटी सी गलत वहमी हो गई उस दिन से ये ना मुझसे मिला और ना मुझसे बात की इसलिए मैंने सुचा कि उसकी घर जाकर उससे माफी मांग लू और इससे ये पूछू कि मुझसे कौन सी बड़ी गलती हो गई ओ तेरी इतना जूट सब जूट बोल रही है ये रो करता ड्रामा करने के क्या जूरत है ड्रामा वो करते हैं जूट जूट बोलते हैं और मैं तो बिल्कुल सच क्या रही हूँ इतने पवित्र मन वाली लड़की की जुबान से ही इतनी पवित्र बातें निकल सकती है वारे उपर वाले आमेन ए नालायक एक लड़की को धोखा देते तुझे शर्म नहीं आई हमारे खांदान में आस तक ऐसा किसी नहीं किया देख उसकी तरफ इतनी अच्छी लड़की कभी जूट नहीं बोल सकती यह तो हुसर रही है क्यों रेक्रिश क्यों रूला रहा है तुझे फ्रॉर फ्रॉर कहकर एक लड़की को धोका दे रहे हो अरे उसके आसूँ को देकर बेवकूफ मत बनो आप सब उसकी बाते सुन रहे है मेरी बात कोई नहीं सुन रहे है एक बार तो मेरी बात सुन लीचे हाँ सही कहा रहा है तुम चुब बैठो बड़े आए धोके बास कहने वाले ठीक है मान लेते हैं ये मेरी लवर है इसे मेरे बारे में कुछ बताने को कहिए एए जादा एक्टिंग करने की जरूत नहीं है मेरे बारे में क्या जानती हो ये बताओ क्रिश तुम्हारे बारे में चोड़ो याद है तुमने मुझसे एक बार कहा था कि तुम्हारी फैमिली के सारे लोग मुझे सिर आखो पर रखेंगे तुम्हारी मा मुझे अपनी बेडी जैसा प्यार करेंगी तुमने जो भी मुझसे कहा था ये उससे कही ज्यादा अच्छी है, तुम मुझसे नफ्रत करते हो, मुझे इस बात की फिक्र नहीं, लेकिन अपने परिवार के सामने मुझे जूटा थाबित करने की कोशिच कर रहे हो, इस बात का दुख है मा जी तुम तो गए? चाहिए मुझे कुछ भी कहे, आप इससे कुछ मत कहना इतनी अच्छी लड़की का देल आखे, तो कैसे दुखा सकता है? तुम्हारे जैसे के लिए इससे अच्छी लड़की और मिल ही नहीं सकती तुम्हारे बात में दम नहीं है भतीजे कुछ मत कहिए, मुझे चो चाहे कहलेजिए अरे सुन रहे हो ना इस मासूम की बाते एक देवी जैसी लड़की को घर से बाहर निकालने की बात कर रहा है कल को अगर मुझे कुछ हुआ तो हॉस्पिटल कौन ले जाएगा मतलब तीखा खाना आप इस जनम में नहीं छोड़ेंगे चुप कुछ भी हो जाए, मैं इसे यहां से नहीं जाने दूँगा दारा जी, वो एक्टिंग कर रही है हाँ दादा जी, एक्टिंग खत्म हो गई, अब मैं जा रही है रूको बेटी तुम है इस घर से कहीं जाने की जरूरत नहीं, तुम अंदर जाओ बरसो पुराने पुष्टैनी जेवर जिस लड़के ने चुराएं हैं, उस पर कैसे विश्वास करी कोई और सच कह रहा है या जूट कह रहा है मुझे नहीं पता, पर तुम सच कह रही हो पापा, किसी लड़की का श्राप लेने की हिम्मत मुझे में नहीं है वो इससे शादी करता है, तो यहां रह सकता है, नहीं तो वो कहीं और जाकर रहे यही मेरा आखरी फैसला है तुम अंदर जाओ बेटा तु खड़ाओकर क्या कर रहा है, चल अंदर अमा देखो, देखो, यह हस रही है, अरे देखो, हस रही है, देखो सबको सिर्फ रोना दिखता है कुछ भी कहो भाणजे, मुझे तुम पर भरोसा नहीं है अरे आपके सर की कसम खाके कहता हूं मामा, मैं उससे एक ही बार मिला हूँ वो चेन मुझसे कैसे खो गई, और वो उसके हाथ कैसे लग गई, और वो यहाँ कैसे पहूंची, यह मेरे समझ में नहीं आया जान पेचा नहीं थी, तो भाग के ऊपर क्यों गया वो गायत्री है, मुझे लगा, इसलिए मैं यहाँ आया, पर आपको भी मुझ पर विश्वास नहीं ची ची, नहीं, सच में, सच में, वादा करता है, उसे घर से बार निकाले का रास्ता बता, अगर तेरा चांस नहीं है, तो एक काम कर, मेरा नम्मूर लगवा दे, देखो, देखो, कैसे गुर रहे है, मुझे पता था, ऐसा कुछ भी नहीं है मामा, नहीं है तो कसम खा, चोर पर आराम से बट के बात करेंगे, क्यों, आपको घर पर आइडिया जाते हैं का, एक बात बता, शेहर से कुछ लाया है के नहीं, जूस अंदर आइडिया वार, मुंग दाल हो, या बादाम हो, या काजू हो, या पिस्ता हो, देखने में ये सब सॉफ्ट हैं, लेकिन ये सब ओके डॉक्टर, अगली कॉलोर लाइन पर है, आई उन से बात करते हैं, हलो, अपना नाम बताईए, और आप कहां से बोल रहे हैं, धरमपुर गाओं से बोल रहा हूं, नाम है ठाकुर भिश्म सिंग, जी, बताईए आपका सवाल क्या है, कोई सवाल नहीं है, आपकी जी, 77, नहीं, 78, 78, क्या ठाकुर साहब, इस उम्र में खड़े होना ही मुश्किल हैं, और आप, भाजे, क्या बात है मामा, गेटा भी चेंज कर लिया है लाव बेटा, लाव सुभा के साधी दस बज रहे हैं, तुम अभी तक निकले नहीं कहाँ तुम इने मिलने के लिए का था ना पर तुमने तो कहा था कि निकालने का आइडिया दोगी दोनों एक ही है, चलना चलते हैं जाओना मामा टाइम निकल जाएगा, चलना भांजे तुम्हें ऐसी आने वाले हो क्या मजाक मत उड़ाओ, चलना मजाक और मैं और नहीं तो क्या, कमल आसन से कम लगता हूँ क्या मैं मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू क्यों शांती, आज तुम्हारी साड़ी की चमक कहा चली गई चमका के क्या फाइदा, ये फिर से गंता हो जाएगा हाँ, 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 हाँ क्या कर रहे हो, हाथ में क्या है तुम चोर हो, फ्रॉड हो, ये सब को बताने वाला हो तुम पेपर चुपचाप मुझे दे दो दूँगा, लेकिन तुमें नहीं, अपनी बेहन को जिसे तुमने उल्लू बना है उसे भी तो पता होना चीए न तुम देते हो या नहीं, दो मुझे दो अरे, बहुते ए वांजे, तुम दोनों को एक साथ देखकर मेरे दिल की धड़कन बंदो गई थी जब मेरी आवाज सुनकर तुम टक से पल्टे, तब दिल का धड़कना शुरू हो पाया पहले तो ये दिल का धड़कना बंद करो मामा, उसे भगाने का प्लैन बताओ ना है एक काम करते हम उसे उठा लेते हैं सिनिमा में जैसे फाइट मास्टर रोप वाली रसी से उठा लेता है वो ऐसे रोप? हाँ, रोप से सोच मत बंजे, आज कल की लड़कियों को अच्छी बाते समझ में नहीं आती हैं बुरा बनना पड़ता है उनके साथ मैं भी कितने सारों से अच्छे इंसान के एक्टिंग कर रहा हूँ अब क्या करें साल है? मुझा नहीं दा रही है, मैं जा रही हूँ ए? क्या हुआ? दिमाग में कोई आइडिया आया गया? आइडिया बदल दिया मैंने क्या हुआ मैं तो तुम्हारा लवर हुँ ना रुखो तुमने मुझे घर से बाहर निकल वाया था ना हां तो यहां पे आके गलती करने वाली तुम हो और ससा मैं भुगतू हां रुखो तुम्हें लगा मैं मजाग कर रहा हूं बच नहीं सकती मुझसे देखो मैं कह रही हूं मुझसे दूर रहू वान मैं चिलाओगी कहां बच कर जाओगी यह घर मेरा ही है रुमांस करने से पहले तरवाजा लॉक करते हैं तुम्हें इतना भी नहीं पता आओ कमोन क्या कह रहे थे तुम हां बचोगी नहीं ऐसे ही कह रहे थे ना बताओ मैं नहीं बोला है देखो कुछ पागलपन मत करना जरो मत कृष मैं नहीं डरूँगी ना चिलाओगी और नहीं किसी को आवाज दूँगी अब क्या रहत है तुम्हारा क्रिश जितना मैं अपनी आपको जानती हूं उतना ही तुम्हें भी जानती हूं जिस इंसान का दिल साफ होता है ना वो किसी का बुरा नहीं कर सकता जाओ जाकर कोई और आइडिया सोचो हलो हलो दिदी मैं श्वेता बोल रही हूं दिदी प्लीज फॉन मत काटना अगर तो मुझ से बात नहीं करना चाहती तो मत करो पर मेरी पंपा से बात करवा दो प्लीज गारे निकालाओ रुक्ये बाहमा चाहिए प्लीज मेरी बात पानी बाहमा चाहिए ओ सब यही पर है क्या चलो अच्छा हुआ आज मैं सब के सामने साबित कर दूँगा कि वो गाइतरी नहीं है आंजे पस गई पस गई ना मैंने जब कहा तब किसी ने नहीं माना अब देखो ए क्या हुआ हाँ अब क्यों मूल लटका के खड़ी हो अब तुम्हारा कोई जूट तुम्हें बचा नहीं सकता ए टीवी बंद कर और यहां देख तुम सब इसे गाइतरी समझ रहे थे ना अब सब देखिए दादा जी आप भी देखिए देखो देखो चोर पकड़ा गया है क्यों ये नाम बार-बार ले रहे हो ये नाम मेरे सामें मत लेना कितनी बार काये तुम्हें तुम्हें समझ नहीं आता क्यों क्रिश्णा क्यों ये नाम लेकर बार-बार मुझे टॉर्चर करते रहते हो क्यों श्वेता ये कौन है बेटा मैं आपसे पहले भी कहना चाहती थी क्रिश्च और मेरे छगड़े की वज़ए वही लड़की थी माजी इससे उसी लड़की से शादी करने दीजिये इसी की खुशी में मेरी खुशी है लेकिन जब इसकी बेटी होगी तब उसका नाम गायतरी ही रखिएगा माजी मैं जा रही हूँ लेकिन आप लोगों को छोड़कर जाने का मन नहीं कर गाए अरे अकल के अंदेर देख रहे हो बिलकुल अंधा हो गया है ये अरे कल को मुझे कुछ हो गया तो हॉस्पिटल कौन लड़की को जोटा और गलत साबित करने वाला तेरे जैसा गधा मेरे खांदान में कैसे आ गया है यह जोटी है अरे जूट बोल रही है वो सुन बेटा दिवया को खाना दे करा बिचारा कबसे बूखा बैठा हो उपर से शिवा भी घर पर नहीं है देखो मा मैं नहीं जाओंगी अगर एक वक्त उसने खाना ने खाया तो मर नहीं जाएगा अपनी भाई से जरा भी प्यार नहीं है तुझे अब मैं किस के पास कोई बात नहीं दिवया वो भूखा है आशकर के लवर्स को समझता मुश्किल है बता नहीं यह प्यार क्या है ज्यादा बक्वास मत कर भाईया को खाना दे करा ले चल चलते हैं यह चावल की बोरियां अब तक गई क्योंने बोरियां भरके रखी है लौरी का इंतजार कर र क्या हुआ अपने पती के लिए खाना ले कर रही हो क्या देखो क्रिश सारी गलती तुम्हारी है मैंने कहा था कि मेरा बैक दे दो तुम यहां इतनी मेहनत कर रहे हो कहीं भूखे रह जाओगे इसलिए तुम्हारे लिए खाना लाई हो तुम कौन होती हो मुझे सिंपती दि मेरे बिस्तर पर सिफ मेरी बीवी सो सकती है शायद तुम वो भी कर लोगी ये क्या औरत पर आहट उठाता है कितनी पढ़ाई लिखाई करके ये ही सीखा है जब सब केस हम लिए ऐसा कर रहा है तो अकेले में कितना त्याचार करता होगा एक औरत पर हाथ उठाया तुने भगवान माप नहीं करेगा सब बोलते जा रहे यहां क्या हुआ किसी को पता भी है क्यों इसने यहां आकर गल्ती की क्या ये बेचारी तुम्हारे लिए खाना लेकर आई है और तुमने इस पर हाथ उठा दिया बेशरम करी के लचा नहीं आती तुरे कुछ देखा हाँ मैंने देखा क्या भाबी आप भी मार खाकर चुपचा बैठी है आप भी पलेट कर उसे दीजिए इसका मुझ पर पूरा अधिकार है दिव्या इसका मारना मुझे बुड़ा नहीं लगा पर मुझसे जूट करें क्या नहीं नहीं करी है ये कभी नहीं सुदरेगा चलिए यहां से दिव्या एक मिनिट हाँ मुझसे गुसा होकर तुम प्लीज भूखे मत रहना हाँ तुम्हे भूख लगी होगी न प्लीज खाना खा लेना हाँ चलो दिव्या एए क्या हुआ छोटी शकल उतरी हुई ये तरी देखो ना मामा उस भैसेन भावी को फिर मारा तुम्हारी भावी को मारा अब भी देखता हूँ हां इन्हें क्या हुआ चलो चलते हैं एए तेरे मन में जो आयेगा वो करेगा क्या तुम्हें लगता है कि कोई पूछेगा नहीं तुमसे सुनाया तुमने शोयता पे हाथ उठाया है ये जानते हुए कि कल को वो तुम्हारी मा भी बनने वाली है फिर भी तुम्हारी हाथ उठाने की हिम्मत कैसे कुछ भी हो जाए कोई मामा अपने ज़वान भानजे पर हाथ उठाता है क्या खिरिर से मोटा है जो सबपर हाथ उठाएगा तूने क्या सोचा था मामा है तो मारने पर कोई तुससे पूछेगा नई अब समझे भानजी यह यहाँ क्या रहा है कुछ दिर पहले यही हुआ है आज उसने हाथ उठाने की जुर्वत की है अब चुप बैठने से कुछ नहीं होने वाला उसका कुछ करना ही होगा कहते हैं जहां गुस्वा होता है वहाँ प्यार भी होता है लेकिन उसके मन में तुम्हारे लिए ऐसा कुछ नहीं है तुम उस निकम में से प्यार कैसे कर बैठी बेटा मैं तुमसे शादी करने के लिए उससे नहीं कहने वाला क्योंकि वो इसके लायक नहीं है लेकिन तुमसे पूछता हूँ क्या तुम उससे शादी करके अपना जीवन खुशी से बिता पाओगी ठीक से सोच कर बताओ जो सच्चा प्यार करते हैं उनके लिए एक दूसरे का साथ ही काफी होता है ठीक है बेटी अच्छा दिन देखकर पंडित से महरत निकलवा लेता हूँ एई इतने सालों में आज पहली बाद तुमने कोई अच्छा काम किया है कौन सा काम? उसके लिए तुमने जो ये फोन आन रखा है त्योहार के छे दिन बाद ठीक छे तारे को बड़ा शुब मुहूरत है उस दिन आप मंग नहीं रख सकते हैं बाद में सब देवी संभाल लेंगे अच्छी बात है पंडित जी सर क्या बात है अंदर कहा चले आ रहे है रुख जाई बिना कुछ बताए अंदर घुसे जा रहे है यहां गैतरी कौन है हाँ सर वो यहीं पर है बताईए क्या बात है गैतरी कहा है अरे सर पहले आप यह तो बताईए कि बात क्या है गैतरी कहा है आपको गैतरी से क्या काम है उस लड़की पर मर्डर केस है इसलिए उसे अरेस्ट करना है सर, लगता है आपको कोई गलत फहमी है हें, हमें कोई गलत फहमी नहीं है अब उसे बाहर निकालते हो या पूरी परिवार को अंदर करो सर, पूरी बाद जाने बिना उससे नहीं ले जाने देंगे मेरे भाई बाहर गए हुए, उनके आने तक आप इंतजार कीजिए मेरे पास अरेस्ट वारेंट है किसी का इंतजार करने की जरुवत नहीं है जल्दी से लड़की को बाहर बलाओ गायतरी तुमी हो क्या? जी हाँ जालो अरे जालो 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 अपले शांगी है जालो जालो अरे क्या हुआ भंजे सारी फैमली मातब में बैठी हुई है उस लड़की को पुलीस ले गई ना शायद इसलिए ये भंजे छोड़ो ना मामा उसकी सच्चाई बतानी पड़ेगी इतना सनाटा क्यों है भाई कोई तो बोलो अपने बेटे को छोड़ कर किसी बार से आई लड़की पर भरोसा कर लिया आप लोगों ने अब क्या हुआ पापा ये जूट कह रहा होगा लेकिन तुम सच कह रही हो मैं जानता हूँ कैसा लगा सच मा ए घर की महालक्ष्मी को रुलाते हुए शरम नहीं आती तुझे बेटा कहने में शरम आ रही है मुझे अब कैसा लग रहा है महालक्ष्मी कहा है अब तेरी बारी हेलो भावी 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 इतनी खूब सूरत है वो कि मैं उसकी जिन्दगी में हूँ ये मेरी खुश नसीबी है ऐसा कहाना तुने अब कहां गई तेरी फेवरेट भावी पिना सच जाने ही आप लोगों ने अपने देवता जैसे बेटे को घर से निकाल दिया दादा जी ले गए ना बुलिस वाले देखिए ये सब कहकर मैं आपको चिड़ाना नहीं चाहता हूँ बस ये बताना चाहता हूँ कि क्या हूँ अबीटा इन्हें जो लेकर गई थी वो नकली पुलिस थी नकली पुलिस ये आपको कैसे पता चला हूँ आप लोग किस थाने से हैं नमस्ते सर और गाड़ी पर ये क्या लिखा हूआ है सर थाने में गाड़ी थी तबी से लिखा हूँ है सर पेट्रोल को पिट्रोल लिखकर बेवभू बना रहे हो वो लोग यहाँ पर नकली वारंट पेपर लेकर आये थे और आप मेंसे किसी ने ध्यान तक नहीं दिया बाबी उन सब को छोड़ा तो नहीं न बिल्गुल नहीं सर उन सब से पुलिस टेशन में पूस्ता चल रही है बाहर के गुंडों से तो हम निपट लेंगे लेकिन यह आपके घर का मामला है अब यह कैसे सुल्जेगा यह आपको ही देखना है मुझे पुलिस टेशन जाना है चलता हूं सर जीजा जी मुझे माफ कर दीजे जीजा जी ये बेवकूफी मुझसे हुई है जिजा जी आपके बेटे कृष्णा के लिए मैंने ये बेवकूफी वाला काम किया जिजा जी मुझे माफ कर दीजे आपको धोका देने की इमत मेरे अंदर नहीं है जिजा जी मुझे माफ कर दीजे मुझे निका लिए मत घर से चला उठा तुम दोनों नहीं सुधरोगे पापा सगाई के लिए अच्छा मुहरत देखने गए थे न लेकिन अब इसकी जरूरत नहीं है अब उसी दिन शादी होगी यही मेरा फैसला है अरे मजे माँ मामा भागा निक अरे मजे मजे छोड़ दे मेरी गलती नहीं है किसने बोला था यह सब बखवास द्रामा करने के लिए बखवास द्रामा क्यों किया मामा यह लो मांजे कुछा हंगामा करना ही है तो फिर क्यों न बिना बताए ही करो लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ इसका बिना बताए जो ड्रामा किया उसका रिजल्ट देख लिया न उस लड़की को घर से बाहर निकाल कर गायतरी को घर के अंदर लाना ही होगा पर कैसे पता नहीं मामा कुछ तो करो करता हूँ देखा चक्मा दे दिया तुझे देवी पूजा शुरू हो चुकी है देवी के अभिशेक के लिए मंदिर में पर्ची काटी जा रही है इसलिए भक्तो से नुरोद है कि किरपा करके देवी के अभिशेक के लिए पहले से ही पर्ची कटवा ले हाँ जी जाजी वो मंदिर आ रहा है ना हाँ वो कबसे बहारी खड़ा है क्यों वो अंदर नहीं आना चाहता बुलाता हूं उसे आज अच्छा दिन है कोई गाली खाने का काम मत करना ठीक जी जाजी सब कुछ ठीक है ना ठीक है पापा पापा वो जेवर गायत्री को दे दी क्या हूं भाबी बताओ ना रोख यो नहीं बताओ बेटी क्रिष्णा ने बढ़ी अच्छी लड़की ढूल के निकाली है क्रिश्प्स्थी लडॉअ धटे द में जो कि है साटाओ बताह ऊच्छी ow पर टूम को रहाग चाम तो पलाई धायत्री घ। अच्छा नाचते हो अच्छा नाचते थे थे न अरे ऐसा क्या कह दिया पापा हाथ में लाठी है तो कहीं भी फैक दोगे पड़ो की इज़त करना सीखो छोड़ियेनने पापा गलती से गिरगया ulanा जानबूच के गिराया अब क्या करेगा लटबाजी करेगा क्या हमारे साथ है अपने बड़ों से कोई ऐसे बात करता है क्या पास साल पहले ता है कि यही लटबाजी जीतते आ रहे थे लेकिन इनोंने कभी ऐसी बत्तमीजी नहीं की मतलब पात साल से कोई मर्द नहीं बचा अलठ बाजी करने के लिए अच्छा जोड़ा जोड़ा आज़े बहुत गुस्सा आ रहा है तो शर्ट क्यों बख़़़ रहा है जाके लट उठाना मैंदान में आके मुकाबला करें तुझे क्यों गुसा हो रहा है जब जरूरत थी तब तो शहर में जाकर बस गया अब इससे कहने से क्या फाइदा होगा चल जाए यहां से जा अरे जा रे बच्चे जा जैसा तेरे बापने काव वेज़ा अरे मैंने कहा न चुप हो जा जा बिटा जा क्या हो आपको किसी बाहर वाले ने कुछ कह दिया और आप वही बात लेकर बैठ गए कहा जरूर किसी और ने लेकिन सुनना तो पड़ा तुम्हारे बेटे की वज़े से ही न आज तक न जाने कितने लोगों को मैंने लड़ाई में हराया होगा लेकिन आज तुम्हारे बेटे ने बिना लड़े ही मुझे हरवा दिया तुम्हारी बात मानकर मैंने उसे जो आजादी दी न तो सुनना ही पड़ेगा न आप भी तो उसे प्यार करते हैं इसलिए उसे आजादी दे रखी है अब मुझे सुनाने से क्या होगा छोड़िये न अब ज्यादा मत सोचिये सब ठीक हो जाएगा है एक और डाल द centr जी बहुत हो गई छोड़िया भूल गया तुझे पीना मैंने ही सिखायये आई का आपने तु सिखाया है लेकिन आपने जो सिखाया है उसे मैंने आज तक याद रख़ लेकिन आपका पोता ना उसने अमारी बहुत पेज़ती की मेरा बज चले तो अपनी लाठी से उसकी अरे हड़ी बजली तोड़ देता है ना मेरे बेटे की शकल देखी मैंने अज तक उसे इतना निराश नहीं देखा सर जुका कर खड़ा था कृष्णा अगर लठबाजी करता तो मेरे बेटे का स समझा है दादा जी अभी भी कुछ ने विगड़ा मुझे लठबाजी सिखा दीजे मैं लड़ूंगा उसके खिलाब तू पहले चिपस दे उसका कुछ न कुछ करना ही होगा वही तू मैं कह रहा हूँ दादा जी आप मुझे सिखा दीजे ना इस घर की इज़त मैं ही बच लीजे ऐसे पिएंगे तो कल पक्का बैंड बजेगा ये शोट के से हैं को नहीं होगा नेमस्ते क्या बात है शंकर ये बैंड बाजे के साथ तुम्हें क्यों आप क्यों आए ठाकुर साहब पिछले पांस सालों से हमारे गाउं का कोई भी लटबाजी में हिस्सा नहीं लिय लेकिन इस बार ऐसा नहीं होगा ठाकुर साहब इतने सालों से जो इस गाउं से नहीं हुआ वो अब हो रहा है सुनकर बहुत खुशी हो रही है ठाकुर साहब मैं समझा नहीं ठाकुर साहब हमारे गाउं से कोई भी इस मुकाबले में हिस्सा लेता तो हमें खुशी होती ले लेकिन इस उम्र में उनका लड़ पाना संभो है आप सब बड़े हैं अब आप युने समझाइए लटबाजी में दादा जी हिस्सा नहीं ले रहे है चोटा बेटा कृष्णा ले रहा है अब जल्दी से क्रिष्णा को बुलाईये हमें उसका सम्मान करना है अब कृष्णा छोटे वाले बंगले में है ऐसा है क्या तो क्या हुआ छोटे ठाकुर हो यह उपर ठाकुर सम्मान ही करना है ना तो इनी को माला पहना देते हैं उसे मुकाबला जीतने दीजिए फिर पूरे गाउ वाले चुरह ही बनाएंगे बदाई यह ठाकुर साथ यह सुनके खुशोने की जरूवत नहीं है क्रिश्णा ने गुस्से में आकर अपना नाम दे दिया है लेकिन वो जीतेगा की नहीं डर कर छुपने से अच्छा है सामने रहकर दुश्मन का सामना किया जाए जेस दिन उसने मुकाबले में हिस्सा लेने की सोच ली उसी दिन वो जीत गया तुम जाकर कृष्णा को घर लेकर आजाओ मा, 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 अरे कृष्णा क्या हुआ मा कहां पर है उन्हें याँ पर बुलाईए ए तो इतना चिला क्यों रहा है आप सब चाहते क्या हैं, पहले ही मुझे घर से बाहर निकाल चुके हैं अब पूरी जिंदगी के लिए बाहर निकालने की कोशिश कर रहा है क्या क्या हुआ बोलेगा भी किस से पूछ के मेरा नाम मुकाबले में डाला आपने क्रिश ये छोड़ो की नाम किस ने दिया ये सोचो खांदान की इज़त का सवाल है हाँ, आपके खांदान के इज़त के लिए मैं हाथ पेर तुड़वा कर घर पर बैठ जाओ हाँ, ये कहा का निया है, ये फैसला पापा ने किया या पुरे घर ने मिलकर मेरी बैंड बजाई है मुकाबले में मेरा नाम किस ने डाला अभी बताई है बताते हो या नहीं तुम्हारा नाम मैंने डाला किस ने पुछके मेरा नाम दिया मैंने नहीं दिया, तुम्हारे परिवार वालों ने दिया सर नेम तुम्हारे पापा ने दिया, नाम तुम्हारे दादा जी ने दिया और तुम्हारी जो डिग्रीज हैं उनी की दिलाई हुई है अपना कहने लायक तुम्हारे पास है ही क्या कुछ भी नहीं है अगर तुम्हारे पापा का नाम निकाल दोगे तो तुम्हारा कोई अस्तित्व नहीं है जिन्दगी में जो भी तुम्हें चाहा जिस चीज की ख्वाहिश की तुम्हारे पेरेंस ने वो सब कुछ तुम्हें दिया एक बीटा होने के नाते तुमने उन्हीं क्या दिया? उस दिन तुम्हारी आखों के सामने एक गैर आग्मी ने तुम्हारे पापा की बीज़ती क्या कर दी, तुम्हें उसका कॉलर पकड़ लिया? लेकिन वही अपमान तुम्हारी वज़े से उन्हें रोज छेलना पड़ता है उन्हें कैसा लगता होगा? कभी सोचा है तुमने? तो उनके लिए मैं लुंगी पहन कर अपने हाथ पर तुड़वालू ये चाहती हो क्या? क्यों? उन्हें तुम्हारे लिए कुछ नहीं किया? तुम्हें कंप्यूटर नहीं दिलवाया? स्टरीज के लिए बाहर नहीं भेजा? तुम्हें पैंशट नहीं दिलवाई? जबकि उन्हें लुंगी शोर्ट पसंद है और तुम उनके लटबाजी नहीं कर सकते? इतना ही नहीं क्रिश, अगर तुम ये लटबाजी का मुकाबला जीत चाते हो तो तुम्हारे घरवाले तुम्हारी पसंद की लटड़की से तुम्हारी शादी करवा देंगे लेकिन बीच में शनी की तरह तुम खड़ी हो जैसे ही तुम मुकाबला जीच जाओगे मैं ये घर छोड़कर चली जाओगे अच्छी है न सच कह रही हो तुम बेविश्वास कैसे करूँ, बताओ तुम्हें मेरी ये शर्ट मानने ही पड़ेगी इसके अलावा तुम्हेरे पास कोई चोईस नहीं है मेरा घर छोड़ने के लिए मुझसे ही शर्ट रख रही हो मेरे यहां रहने का कोई कारण है तुम जीते तो फाइदा तुम्हारा है ना कि किसी और का अरे कृष्णा बेटा इस लटबाजी में भाग ले रहे हो पूरा का पूरा गाउं इस लटबाजी को देखने के लिए बहुत उस्सुक है बेटा हमें तुम पर पुरा भरोसा है तुम उसकाली को हरा कर इस गाउं का नाम रोशन करोगे शहर में जाने के बाद भी तुम अपने संस्कार नहीं भूले हमें तुम पर बहुत गर्भ है क्या हुआ बेटा तुम इतने शांत खड़े हो मुकाबले में जीत तो जाओगे ना मैं जीतूँ गाउं तुम भी भाणजे सिदा सर हिला के गुश गया वो गाउं से नहीं जाने वाली है बलकि तुमारा पैक अप इस दुनिया से कराने का चक्कर में आए वो बंजे और तुम्हें तो कुछ समझ में आने रहा श्वेता ने मुकाबले में मेरा नाम दिया इससे मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है पर लोगों को मुझे से बहुत उम्मीद है मामा पता है आज क्या हुआ लोगों ने मुझे अपने कंदे पर उठाया और उसके बाद सारा गाउं गुमाया वो बहुत खुश थे और पापा भी है पापा खुश है ये मेरे लिए काफी है उनके लिए मैं अपनी जान भी देशुता हूँ वाई एक बात पता चलिया आपको क्या हुआ और धरमपुर गाउं वाले आपके खिलाब लड़ने के लिए एक आदमे कड़ा कर रहे है वाई कोन है काओन है उस दिर मंदिर में भाई का कॉलर पकड़ा था भई उसे क्या लगता है लटभाजी कॉलेज में लड़की घुमाने जितना असान है जो सांस से मेरा कॉलर पकड़ा था वो हाथ काट तूँगा आने दोसे मक्रा खुद हलाल होने के लिए आ रहा है देखता हूं से पर अब मुझे डर लगने लगा है मुझे भी इसी बात का डर है मैंने जोश में आकर तुम्हारा नाम तो दे दिया मेरे खातिर तुम्हारे परिवार की इसद दाव पर लगी है मैं रहूँ या ना रहूँ तुम्हें ये मुकाबला जीतना ही होगा तो आप क्या करें? मेरे साथ हाँ, बताती हूँ यही मेरा पोता है मैंने अपने बेटे बलदेव को आपके पिता के हवाले किया था और आज बर्शुम बाद मैं अपने पोते को आपके हवाले कर रहा हूँ अगर आप इसे सिखाएंगे, तो यह जीत कर सब का नाम रोशन करेगा ठाकर साब, आपकी बेटे को लट सिखाना हमारे लिए सम्मान की बात होगे आप पेफिक्र रहें, आपको कुछ कहना है? मैं लट बाजी के बारे में ज्यादा कुछ नहीं जानता बस अपनी खांदान के इजज़त के लिए मुकाबले में उतरने माना बस अब देवी मा को साक्षी मान कर आप ये दक्षना स्विकार कीजिए देवी मा मेरे पोते को विज़ाई बनाना क्रिश्ना तुम्हारा ध्यान कहा है सबसे जरूरी बात है कि लट को कैसे पकड़ा जाए लट को अगर ठीक से नहीं पकड़ा तो दुश्मन आसानी से तुम्हें धूल चटा देगा उठाओ बाबा क्या हुआ ये कुछ नहीं बाबा लाओ दिखाओ मुझे दर्द छुपाने से कभी कम नहीं हो जाता दर्द बाटने से कम होता है अपने अनुभव से तुम्हें बता रहा हूँ लट बाजी के मुकाबले में हर कोई हिस्सा लेता है मगर जीता वही है जिसका लक्ष सही होता है मुझे तुम पर पूरा विश्वास है चलो खाना खाओ ये नजारा कितना खुबसूरत है न मैं यहां कई बार आ चुका हूँ पर अब तक मैंने इसे करीब से नहीं देखा था जब मन में टेंशन होती है न तो कोई चीज अच्छी नहीं लगती पर जब आपके साथ साथी हो तो हर चीज अच्छी लगती है इस चक अपने मन पसंद साथी के साथ समय बिताने से अच्छा और कुछ भी नहीं है यही बात अगर गाहितरी ने कई होती न तो पता नहीं मैं कितना खुश होता लेकिन उससे तो यूएस में सेटल होना है क्यों तुम्हें वहाँ जाने में इंट्रेस्ट नहीं है पहले था पर अब नहीं है सब तुमारी वज़े से मेरी वज़े से? और क्या? पहले मैं अपने घर वालों की नजरों में निकम्मा था पर अब उनकी और गाउं वालों की नजरों में हीरो बन गया हूँ अब इन सब को छोड़के कैसे जाओ? ये कहकर उसे कन्विंस करके देखो कन्विंस करूँ? वो इन सब के बारे में नहीं जानती तुम्हारी प्रॉब्लम क्या है बता है? दूसरों को तुम्हारी वज़े से दुखना पहुंचे यही सोचते रहते हो सही हो या गलत तुम्हारा दिल जो कहता है वही करो अगर वो तुम्हें समझती है तो तुम्हें जोड कर नहीं जाएगी नहीं तो मैंने जैसा कहा है वैसा कहो फिल भी अकर पर नहीं मानती तो मेरे पास लिया हो तुम्हारे पास तो गल्ती से भी नहीं लाओंगा तुम वैसे भी जूट बहुत बोलती हो तुम्हें क्या लगता है जूट बोलना इतना असान है जूट इस तरह से कहना चाहिए कि सामने वाला आप पर विश्वास कर ले ऐसे नहीं कि कुछ भी बोलो और हो गया जूट बोलने के लिए टालेंट चाहिए जूट बोलने में पिएजडी है ना तुम्हारे पास तुम्हारा ये जूट मुझ पर नहीं चलने वाला तुम्हारी आँखों में देखकर बता सकता हूँ कि तुम जूट बोल रही हो देखते हैं ओए देखते हैं ना ओके आप मैं जो कह रही हूँ बताओ सच है या जूट कैसे बताओ समझ में नहीं आरा तुम अगर मुकाबला जीच जाओगे तो तुम्हें चोड़कर चली जाओगी कह तो दिया पर तुम्हें चोड़कर जाओगी या नहीं पता नहीं मुझे लगता है मुझे प्यार हो क्या है शैते में जोट लगे पर मेरा प्यार जूटा नहीं क्रिश I love you क्या हुआ कुछ पता चला तुम तो बहुत अच्छा जूर बोल लेती है अच्छा जूर बोलो मामा हाई तुमारी पुरानी दोस्त मिल गई पूछ रही थी तुम्हें सोचा लेता चलो कैसा लगा ये मामा की इस चरम का मतला ले रहा है कर्टोर कर्टोर ये घर है न क्या हुआ यहां कैसे आना हुआ आप जाकर दिल को सुकुन मिला यही आना असली वाली मैंने कहा था ना मैं तुम्हें सर्प्राइज दोंगी कैसा लगा मज़ा आ गया अच्छे ये बताओ ये कौन है गाड़ी में भी मुझे बहुत घुर घुर के देख रहा था मेरी नजर यह ऐसी है मामा काड़ मेरे खराब नहीं है भाणजे क्रेश सिफ तुम्हारे लिए मैं साड़ी पहन कर आई हूँ और तुमने कुछ भी नहीं कहा शौक में होना मैं मामा पापा यही पर आ रहा है कुछ करो अब क्या करें भाणजे तुम इसे लाए और तुम ही कुछ करो यो तु एक री सोच तुम्हारे पापा है ना मामा मुझे आशिरवाद दीजिया अंकर मेरी फ्रेंड है बापा देवी के उत्सव के लिए आई है तुम्हारा नाम क्या है बेटी श्वेता नाम है इसका यह कैसी हरकत है एक लड़की को अंदर ले जाने के बजाए उसे बाहर खड़ा करके ही बात कर रहे हो उठाव इसे ठीक हजी आजी जोड तो नहीं लगी ना नहीं ठीक अंदर चलो आप चलिए मैं आता हो बोनाम बताने की क्या ज़रू थी तो मैं क्या करूँ डर के बारे मुह से निकल गया क्या हुआ पापा बुला रहे हैं चलो चलो यह मेरी काकी हाय आंटी और यह दिव्यया сдел बाए लिख नहीं टुम्हारे बारे में लिख़़ और चलो かな बाद कर Qui क्रिशन हे वो ल्ड़की यहीं तो है क्रिशन की श्वेता श्वेता स्वेता यहां कियो खड़ा है जा कि उपर बात करें किया देख रही हो यही है कृष्णा की गर्फ्रेंड मेरी माँ वो तुम्हारे लिए मेरी तो सासुमा है आशिर्वा दीजे सासुमा यही वो श्विता है मेरी फ्रेंड है माँ तुम्हा ठग गई होगी ना चलो चलो क्या बात है सबको मैं तुम्हारी फ्रेंड हो क्यों बोल रहे हो अरे गाइत्री मैं क्या कह रहा हूं वो तो हाथ मत लगा ना मैंने अपने प्यार के बारे में अभी तक घर पे नहीं बता रहा है तुमने कहा था तुमने सब बता दिया है सबस्ता है कर बस एक दिन की तो बात है कल का मुकाबला खत्म होने के बात मैं सब के सामने सच बता दूगा अब तुम खुश हो ये बात तुम काफी दिनों से कह रहे हो प्लीज याँ अब गुस्सा मत करो एक ही दिन की दिन बात है तुम जाकर फ्रेश हो जाओ फिर साथ में खाना खाते हैं कलका सिर्फ एक दिन है सिर्फ एक दिन चलो ठीक तुम फ्रेश हो जाओ मैं बाहर जाताओ ए मामा शर्म टी क्या इवांजे अंदर क्या हो रहाथा अंदर जो भी हो रहा है तुम्हे उससे क्या ए शूता को लेकर तुम राहा एगाधा नहिं पता नहिं पता बापे पाब मर गए यार बैठो बेटी ठैंक्स अंकल वैसे तुम करती क्या हो बेटी? यूस में जॉब करती हूँ जल्दी से जल्दी वहीं सेटल होने वाली हूँ वहीं सेटल होने वाली हूँ? मतलब कौन-कौन? ए वो अपने परिवार के साथ जाएगी तुम खाना काऊ ना? कायतरी, तुम बेना जूस पिये ही आ गई दीदी, उसे औरंज जूस पसंद नहीं है, एपल जूस पसंद है अरे, वो एपल जूस ही था हे, दिमाग से काम करो यहाँ पर, हमारी इज़त खराब मत करो ठीक है, जी-जाजी दीदी, दो एपल जूस चाहिए आपके लिए भी बोल दिया है इसको जहनना पड़ेगा क्या? भाईया, ये कौन है? फ्रेंड है ये क्लोस फ्रेंड है अपना मुँ बंद करके खाना का? मुँ बंद करूंगी तो मैं खाऊंगी कैसे? तिव्या, कैस्ट के सामने भाईया से इज़त से बात करनी चाहिए क्रिश, ये कौन है बताया नहीं? बताता हूँ बताओ, मेरी भाभी भाईया की इनसे शादी होने वाली है, समझ गई? मैं जा रही हूँ काईती इस रता? गई काम से, मर गई कहा हो? उपर हूँ मेरे रूम में आओ, तुमसे बात करनी है नहीं गाईतीरी, मैं अभी नहीं आ पाऊंगा घर के लोग गलत समझेंगे न? गलत समझेंगे? तो क्या तुम सच में उससे शादी करने वाले हो? ऐसा कुछ नहीं है तुम्हारे लिए वो लड़की ढून रहे है मुझे क्यों नहीं बताया? जबकि सारे घर वाले, तुम उसी लड़की से शादी करने वाले हो कह रहे हैं क्या ये सच है? कहाना ऐसा कुछ नहीं है प्लीस मुझे आज का एक दिन दे दो बस क्रिश मैं जा रही हूँ तुम सब से बात करके अपना फैसला मुझे बता देना एक बार ये मुकाबला हो जाए फिर मैं पापा से बात कर लूँगा सारी गलत फेमी दूर हो जाएगी तुम टेंशन मतलब बस एक क्या हुआ बेटा इतनी टेंशन में किसे बाते कर रहे हो वो मुझे से कर रहे है पापा टेंक्स एचली ऐसा लग रहा है जैसे इस जिन्दगी में पहली बार ही सही मुझे प्यार होने लगा है पर डर भी लग रहा है क्यों? कल अगर मैं मुकाबला जीत गया तो सारा गाउं जश्ट मनाएगा घरवालों के लिए मैंने इतना कुछ किया है ये सोच करके वो भी खुश होंगे पर उन सब की उम्मीदें मैं पूरी कर पाऊंगा या नहीं? मैं जीतूंगा ना? मैं जीतूंगा जीतूंगा जीतना तुम्हारा लक्षे है तुम सरूर जीतोगे आज देवी के उत्सव में धरमपुर गाओं के और सुजानपुर गाओं के सारे लोगों का मैं हार्दी का विनन्दन करता हूँ इस उत्सव की शुरुवात हम लोग लट बाजी के मुकाबले से करेंगे सबसे पहले मैं स्वागत करना चाहूंगा पिछले पास साल से लगातार जीत हासिल करने वाले सुजानपुर के काली का और अब हम स्वागत करेंगे अपने धरबपुर गाओं के ठाकुर सहाब बिश्म सिंह के पोते और ठाकुर बल्देव सिंह के बेटे कृष्णा का निखा दो से कि तुन कौन हो जा भाण्या जा जीत तेरी ही होगी वे बादी जाओ जाओ जाओं एटा कॉच्छर धर जाओं उुफ झाओ जाओ जाओ जाओं कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कृच छिशा का कृच di वा एफ मैं का उन्हें अपने बेटे पर पूरा विश्वास है और मुखाबला जीतना तुम्हारा लक्षे है अपने अनुबाब से तुम्हें बता रहा हूँ लटबाजी के मुकाबले में हर कोई हिस्सा लेता है मगर जीता वही है जिसका लक्ष सही होता है मुझे तुम पर पूरा विश्वास है तुम सरू जीतोगे तुम सरू जीतो है वह अँ अब शब अब हतल सकतो बritव ओ 197 को अबतल सकतो टुक कहिवा है, अजयन सकानज मेग नजयन दो झाल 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 दरमपुर जाओं के क्रिष्टा ठाकुर ने लटबाजी का मुकाबला जीत लिया है क्रिष्टा जाओं के क्रिष्टा जाओं के लिया है सच में कितनी खुबसूरत है ना यहां से वापस जाने का दिल ही नहीं करता यह सब छोड़कर तुम्हें मेरे साथ आना बहुत मुश्किलों का जानती हूँ तुम मुकाबले में जीत गए और जो नकली गायतरी थी वो भी चली गए अब हम दोनों को यूएश जाने से कोई नहीं रोक सकता जिन्दगी में माबाब साथ होने चाहिए क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता जिन्दगी में माबाब साथ होने चाहिए क्या तुम्हें ऐसा नहीं लगता क्यों नहीं लगता अगर उन्हें देखने के इच्छा है तो तुम उन्हें स्काइप पर देख सकते हो जब भी तुम उने मिस करोगे, वो तुम्हारे पास ही रहेंगे जब वो साथ है, हमें उनकी कदर है, पर जब साथ नहीं रहेंगे, तो पल-पल हमें उनका एसास होता रहेगा स्काइप पे मा के हाथों से बना खाना देख सकती हो, पर क्या उसे खा भी सकती हो तुम ऐसी बाते करके तुम मेरा मूड आफ कर रहे हो हम दोनों यूएश जा रहे हैं, यह सोचकर मैं कितने खुश हो गई थी पता है घर वालों के बिना इस दुनिया की कोई भी चीज हमें खुशी नहीं दे सकती अब क्या कहना चाहते हो? मैं तुम्हारे साथ अपने घर वालों को छोड़ कर नहीं आ सकता, बस यहीं कहना था उस दिन जब मैंने तुमसे पूछा था तो तुमने भाना बना दिया था तुमसे ही पूछकर मैं सारे इंतिजम करके आई हूँ वीजा हो गया है, घर देख लिया है अब बॉल अफ सिडम, तुम क्यों बदल रहे हो? तब मैं प्यार में अंधा हो गया था, पर अब बात कुछ और है इस गाओं और इसकी लोगों को मैं छोड़ नहीं सकता क्यों? मैं नहीं आई क्या? देखो मुझे भी गाओं बिलकुल पसंद नहीं है, सच में पसंद नहीं है फिर भी तुम्हारे लिए सब छोड़ कर आई हो ना? उसी तरह तुम भी सब को छोड़ कर मेरे साथ यूएस नहीं आ सकते? छोड़ना इतना असान है क्या? हमारी आँखों पर एक परदा पड़ा रहता है और जोश में आकर हम लोगों को छोड़ने का फैसला कर लेते है पर उन पे क्या बीठी है ये सोच है? यूएस चाह कर सैचल होना तुम्हारा सपना है लेकिन मैं इसी गाउ में रहू, ये मेरा सपना है हम किसी को छोड़ कर किसी और को पाना चाहते है प्यार में शर्थ नहीं होनी चाहिए और जिसमें शर्थ हो वो प्यार नहीं हो सकता ये प्यार का मतलब नहीं है प्यार का मतलब है त्याग प्यार ना हो तो एक दूसरे के बिना हम दस महीने भी रह सकते हैं बिना बात कि ये दस महीने रह सकते हैं अगर है तो हम एक सेकंड भी नहीं रह सकते हैं अगर मन में प्यार है तो लोग एक दूसरे को समझ लेते हैं प्यार में जूट चलता है पर हमारा प्यार कभी जूटा नहीं होना चाहिए सिर्फ रोमेंस करना ही प्यार नहीं होता वो अपने आप दिल से आना चाहिए प्यार में जूट चलता है पर प्यार कभी जूटा नहीं होना चाहिए और मेरा प्यार जूटा नहीं है गायत्री कहां जा रही हो बेटा आज से मुझे इस घर में रहने का हाँ नहीं है ये क्या कह रही है क्या बात है गायत्री मैं गायत्री नहीं हूँ आंकल जिस लड़की को अप्श्वेता समझ रहे है क्रिश उसी लड़की से प्यार करता है इतने दिनों से मैं आप सबसे छूट बोल रही थी ये कह क्या रही है मेरा नम शूटा है अपनी बेहन की शादी के लिए चेल से परोल पर बाहर आई हूँ पर सच में मैं किसी को दुख नहीं पहुँचाना चाहती मेरी बेहन की शादी होने तक मुझे सिर्छ पाने के लिए एक सेफ चके चाहिए थी कहले में चेन होने की कारण आप सबने मुझे कायतरी समझ लिया और मैंने उसका फाइदा उठाया मेरी सगी बेहन समाज के सामने मुझे स्विकार नहीं करना चाहती जो कुछ हुआ मैं उसके लिए आप सब लोगों से माफी मांगना चाहती हूँ बर मैंने जेल से आने के बाद गलती की मैंने जो भी गलती की उस सब के लिए आप सब लोगों से माफी मांगती हूँ एसी गलती को माफी भी नहीं मिलती क्रिश पर विश्वास ना करके आप लोगों ने आँख बंद करके मुझे पर विश्वास किया और मैंने उस विश्वास को चूर चूर कर दिया भगवान भी मुझे इस गलती के लिए माफ नहीं करेगा क्योंकि मेरी ये गलती माफी की काबल भी नहीं है अच्छे काम के लिए बोला गया जूट कई ससे अच्छा होता है किसी वज़ा से तुमने जूट कहा मैं समझ सकता हूँ पर तुमने इस परिवार का हमेशा भला ही सोचा है इतने सालों में मैं अपने बेटे को बदल नहीं सका पर तुमने कुछी दिनों में उसे बदल दिया तुम कायतरी हो या श्वेता हमें कोई फर्ट नहीं पड़ता जिस वक्त तुम्हारे गले में वो चेन देखी उसी वक्त हमने फैसला कर लिया कि तुम ही हमारी बहु हो उसके लिए तो तुम ही ठीक हो बेटा तुम उसके साथ रही तो वो हमेशा खुछ रहेगा ये मेरा मन कहता है आप लोग जैसा सोच रहे हैं वैसा बिलकुल नहीं है उसने मेरी वज़े से ये मुकाबला नहीं जीता है मुकाबला जीतने के बाद मैं उसके जिंदगी से हमेशा के लिए चली जाओंगी ऐसा मैंने उससे वादा किया था काहितरी को हासिल करने की खुशी नहीं उसे ये जीत दिलाई है काहितरी ही उसका सच्चा प्यार है उसके बिना कृष जी नहीं पाएगा वो बहुत अच्छी लड़की है आप लोगों से अपनी बाहू बना कर खुश रहेंगे जब मैं यहाँ आए थी तब मुझे कुछ नहीं लगा लेकिन आज जब आप लोगों से बिचड रही हूँ आप लोगों से दूर जा रही हूँ मेरा मन दुख रहा है बावी माचाना बावी सब कुछ ठीक कर दूँगी बोल कर बीच में छोड़कर जा रही हो क्या हुआ फिर से कुछ प्रॉब्लम हो गई है तुम तो जानती हो ना कि मेरा परिवार मेरे बारे में क्या सोच रहा है कि मैं तुम्हें दोका दे कर किसी और लड़की के साथ अपनी जिन्दगी बिताना चाहता हूँ मुझसे जूट कह रहे हो ये जूट नहीं है क्रिश मैं श्वैता हूँ तुम्हारा जूट एक मिनिट में बकर सकती हो ठीक है अब बताओ कि मैं सच कह रहा हूँ या जूट मुझसे तुम बहुत पसंद हो ये बात अगर मैं तुम से पहले कह देता तो शायद तुम ये समझती कि मैं हालात का फाइदा उठा रहा हूँ अपने मन में मैंने जिस काहितरी की तस्वीर बनाई थी वो तुम ही हो अब भी नहीं समझी गया सौरी तुम्हारी बातों में खो गई थी पता ही नहीं चला कि मैं कहां पर हूँ मुझे तो पता ही नहीं था कि मैं तुम्हारे दिल में इस तरह बसी हुई हूँ अब तक मैंने तुम्हें जो कहा वो किसी और के मन की बात थी श्वेता मेरे मन में क्या है ये तुम जान सको इसलिए मैंने उसकी मदद ली मैं तुम्हें ये बताना चाहता था कि मैंने अपने मन में गाहितरी की क्या तस्वीर बनाई है मेरा इरादा तुम्हें धोका देने का नहीं था तुम कुछ भी मत कहो तुम्हारी बातों में आकर यूएश जाना भूल कर मैं तुम्हारे साथ यही रहने की सोच रही थी लेकिन अब लगता है वो मेरी भूल थी हमारे बीच में छोटी से भी मिसंडरस्टैनिंग हो जाती है तो मैं तुम्हें तुरन सुना देती हूँ पर तुम्हारे लिए उसके सिवा और कोई नहीं है और मुझे लगता है वो भी तुमसे प्यार करती है लेकिन मैं तुम्हें छोड़ने वाली नहीं प्यार का मतलब त्याग होता है कहा था ना तो तुम्हारे लिए मैं अपना प्यार द्याकती हूँ अगर तुम चाहो तो एक खुबसूरत घर तुम्हारा इंतजार कर रहा है एक ऐसा परिवार जो तुमसे बहुत प्यार करता है इससे पहले जब ये चेन तुम्हारे गले में आई थी तब ही तक्दीर ने हमारा फैसला कर लिया था आज मैं इस फैसले को मांगता हूँ मेरे बारे में क्या जानकर तुमने ये फैसला लिया जब तुम किसी को दुख नहीं पहुँचा सकती तो तुम इतना बड़ा जुर्म कैसे कर सकती है श्वता आई लव यू मेरा परोल खत्म होने में कुछ ही वक्त रहे गया है उससे पहले मुझसे शादी कर लो जो भी होगा शादी के बाद पर गले तो लगी सकती है झाल, झाल, झाल